जवान CRPF में तैनाथ था जमू कस्मीर में वो सहीद हो गया जिसको नम आखों से अंतिम बिताई दी गई कस्मीर के पुलवाबा में रहवार को आतंकियों ने सुरक्षावलों के टीम पर हमला कर दिया था आतंकी हमले के बास स्वक्षावलों ने मुर्चा समरवा आतंके उकलाब कारेवाई की जा रही है सहीर हुए CRPF के नायव सुवेदार विनूद कुमार पाल त्रेपन वर्स खायंत्रन छेत्र के नगला विदी के मुल लिवासी है कुछ महीने से उनका परिवार कायम जंच के मौला दत्तु नगला नई कालोनी में रहने लगा है पिछले महीने ही 24 जून को दीज़न की चुट्टी वितागर डूटी पर गए थे चुट्टी के दुरान उनोंने अपनी प्रत्रमी सुमन का उपरेशन कराया था आतंक की हमले वो जक्मियों वो एस्पताल ले जाते समय रास्ते में दम तोड़ दिया सहाधत की सुचना परजनों को मिली तो कौराम मच गया और उनका पार्थिक सभी फरुकाबाद के प्रत्रं गाव नगला विधी पहुँचा गाव में अंतिम संसकार हुआ उन्होंने पत्नी सुमन रुकलोता बेटा राजा माता पता गुजर चुके विनोद के बड़े बाई परमोध हुँ सेना के जवान थे पिछले साल सेवाद नंबर थोकर गाव में खेती करते हैं सरकार की ओर से पसुदन राज्य मंतरी दहंपाल सिंग सहीद परिवार को पचास लाख रुपे का चेक वएक नोकरी का वादा किया है और सड़क और इसमारक बनाने की घुष्णा भी की गई है राहुल गुत्ता फरुकाबाद समाचार 24 परिवार को परिवार को परिवार को पचास लाख रुपे एक चेक मौच किया परिवार में एक नोकरी और सहीद के नाम से जिले में कोई शड़क बनाने का काम किया जाएगा परिवार के लोगों ने भी इच्छा वेद की कि यहां इसमारक बना दिये जाए फुरी इसमारक भी बना देखा हाथ रस्प में नगर पाले का